हलो दोस्तों नमस्ते कैसी आप सेफ आई होप अच्छे हैं मैं चंचल स्वामी वोलोग यूटूब चैनल पर आपका कर रही हैं बहुत बहुत स्वागत और चैनल पर नई हो तो पर चैनल सस्क्राइब परो बेल आइकन बटन दबाओ ताकि आपको मेरा हैड नोटिफिकेशन मिल सकेता दोस्तों अभी मैने बनाई हैं चाय और मेर बाहर बेट कर चाय पिए रही हूं सुब्र-सुब्र corrug का मुस्रम है बहुत ही अच्छा स्वाम मुस्रम है तो दोस्तों बहुत ठकान अयुए थी इसलिए मैं ने बड़ी वाली गिलास बढ़ के चाई बनाएं मेरे लिए इतनी चाय पीओंगी थोड़ी थकान उतरेगी तब काम होगा इसलिए मैं यह पूरी गिलास बढ़ के चाय पी रही हूं बड़ी वाली ताकि सुबह-सुबह थोड़ा परेस हो जाएं तो थोड़ी एनर्जी मिल तो मैंने को वीडियो नहीं बनाया रात को सो गये थे और इदर आके हम मेने यह राजतानी पहना पहन लिया है और गाइस अभी में दिखा रहे हुए मेरे घर के हालत केशी हो रखिया है देखो गाइस पूरे गर में इसे गास कितना बड़ा बड़ा गास हो गया है गायों को दालने के लिए अभी इसको काटेंगे पूरे को सुबह से लगे इतना तो काट दिया है कि इतना काटा है अधर से सब जगे से साफ कर दिया है और मैंने हेड़ पंप से पाने निकाल लिया इतना गास काट के रख दिया है अब पिच्छे से सौप नहीं किया है भी पिच्छे से तो है भी और अब आप इदर से सब साफ कर दिया और आगे आगे सिबया खाली और आगे आगे से काहट कर साफ करना अभी इ सब बाहर गाए खड़्य औस गाए को डाल देंगे सब और गाईस अब मैं जा रही हूं जाड़ों निकाल ले लिए मैं करूँ गर्गी अंदर से सफाई और हमने चाई बना के पीर ली है और अभी सुबह के बज़े हैं अब आगे का काम करेंगे गर की सपाई का अब जा रहे हैं अंदर गर में अब आगे तो गाइस अंदर के कुछ साफ नहीं किया है रात को खाली बाहर बाहर से सोड़ा जाड़ो लगा के और बेंट शिर बाहर से जटका के रात को यश्चे सो गए थे अभी करेंगे सब काम सपाई का कि देखो गाइस अंदर से पहले सथकी सपाई करोंगी और फिर और काम करोंगी तो गाइस यह बताना कमेट्स करके आज मैंने यह पहले हैं कैसे लग रहे हैं यह राइस्तानी पैना इस तूनड़ी ओड़ी है कि आप को बसे तब तक 10 साढ़ी दस हो गई थे और रात बहुत सड़दर्ध करने लगा तक घए थी रात को सुबह की रवाणा पांस बजे की रवाना होए त्व, यह थे सुरत से देखो दोस्तों बाहर से हमने फूरी सपाई कर ली है गास को काट लिया देखो हमारे कितना अचा कर लिया कुलों की पापा ने कटा अप्ला घास और बहुत इचा मोसर में भी देख लो आप सुबह का टाइम है अब अब अंदर से करना है अंदर से साफ पर अब दोस्तो हमने घर की पूरी स्पाई कर ली और आज फिर वापिस जाने का है सूरत और अभी जा रहे हैं हमारे पुरणे वाले घर पर हमें पूरे गर को वापिस सपाई कर लिए भार्ग कर दिया और समान समोल सा पे कर कर के और अभी पुराने वाले घर जाएंगे और उधर शहीं वापीस है जाएंगे जिस हम आगए हैं पुराने वाले घरपर और इधर सुझ कपड़े दोएं आज इतने दिन गंदी हो गए थे तुरे कपड़े दोगे- तो दोस्तों आज मेरे जठानी हम सब के लिए बना रही है मूंग की डाल अभी काट रही है मेर्च और मेरे जठानी भी है और मामा जी की लड़की भी है तो बहीन भी है तो दो रिस्ता एक साथ है हमारा तो यह आज मेरे को नहीं बनाने दे रही है यह बना रही है बहुत टे कि लिएफें देखो जीरा और राई दोनों नालगी और लाग इस डाली है तो दाल इसका भी मीश्य रिधा ज़िक जाइए दाले बनाएंगे अब डाल रही है अपने स्वादान उसार और दोस्तों अब इसके अंदर डाल रहे हैं और मसाला देखुत हल्दी डाल रही है और धनिया पाउडर अभी लाल मीर्ट ठोड़ी टाली है दाल के अंदर रधनिया पाउडर नहीं है तो भी चलेगा और दाल में छोंक लगा दिया हिंकी बहुत ही अच्छी खुस्पू आ रही है बाहर दूर दूर तक हिंकी खुस्पू आने लगी बहुत अच्छी हिंग है और अमारी दाल दस मिनट में बनके तयार हो जाएगी चें कि अच्छी खुचुर फ़की क Caesar PB पता लिए लिएपा फॉड़ा तैने ृस बसक्क सटेलो में चुर्चु आट्र दाली rulे लिएवा fulfilled और आजिया और दिखे वह नहीं हुआ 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 है तो दोस्तों अभी में आपको देटवाने में जो नमक बन रहा है वहां दिखाउं की ताल में इतना पाने जमा हुआ है और की नमक बन रहा है और नमक का काम सब रहा है आप देख सकते हो तो दोस्तों आज का ब्लोग यहे पर करते हैं कितम और आगे मिलेंगे फिर नहीं ब्लोग के साथ तब तक के लिए बाई बाई